यह 8 जहेंटे के अधर आपंडुकी पुर्ट करेंगे और जो भी ट्रेंटिंग में आप लोग को पूआइट करकूँगा। तो एड़ दी अनड ओफ दी शेशन मैं आप लोग को वो डाटा शेर भी करूँगा। अलग से जो WhatsApp ग्रूप है उसके ऊपर में डाटा आपको दूँगा और दुरिंग दी सेशन और दुरिंग दर ट्रेनिंग अगर आप लोग कोई भी डाउट होता है तो आप लोग अपना माइक आउन करके मुझसे वो डाउट तुरंट पूछ सकते हैं और दुरिंग दर सेशन जब मैं आप लोग को ट्रेनिंग प्रोवाइट करूँगा तो आप लोग कोशिश करें कि अपने-पने माइक को बंद रखें ठीक है माइक आपको एमेर्जन्सी में आउन करना है शेशन की दोरान माइक आप लोग को आउन नहीं करना है उससे बैक्ग्राउंड नॉइस होगा जिसकी वज़े से हो सकता है किसी दूसरे कंटेट को टॉपिक समझने में मुश्री यानि मुश्किल पैदा हो So I request to Anil Sharma sir please mute yourself So that I can start my training At the bottom side you can see the option of the mic So when you click on that option your mic will be mute Anil sir try करें नीचे एक option होता है mic का सबसे नीचे bottom side पे आप task bar में जाएंगे तो उसकी उपर होता है इस app में तो वहाँ video को option भी है mic को option भी है Anil sir क्या आप मुझे सुन पा रहे है I think आपका आवाज मुझे तक नहीं आ रहा है answer आप देखें माइक में कोई problem है प्लीज उसको आप clear कीजिए Anil sir problem हो रहा है I think आप मेरा आवाज नहीं सुन पा रहे हैं उससे में session को स्टार्ट करने में problem होगा So please I request to you Please आप re-log-in कर लें एक बार आपकी आवाज हम तक नहीं आ रही है मुझे अपने side से आपको mute करना पड़ा है Anil sir आप try कीजिएगा अपने mic को दूर की प्रमाइक की जो problem हो उसको आप दूर कीजिए ताकि आप समझ रहोंगे ताकि आप लोग का communication मुझे अच्छे से हो सके चले start करते है Okay, so I have first shared the screen with all of you तो आप लोग को screen दिखाई दे रहा होगा मैं content यहां पर open कर देता हूं हम step by step चलेंगे यहां आप लोग का course content है I have already shared with all of you course content में जो भी topic होगा हम cover करेंगे one by one तो day one में आज हम लोग यह पढ़ने वाले हैं जो भी आप लोग को दिख रहा है जहां तक भी day one का topic होगा वो हमें आज cover करना है तो यह पूरा time duration आपका 7-8 hours कराएगा तो आप कोई भी session training incomplete ना छोड़ें तो सबसे पहले हम सीखेंगे how to organize the data data को organize कैसे करना है जिसके लिए हम लोग कुछ features यूज करने वाले है shorting के कुछ features होंगे हर तरीके का shorting हम इसमें सीखेंगे custom short, multi-level short, simple short, custom list short उसके बाद filtering and grouping सीखेंगे तो सबसे पहला target यह है जो हम cover करेंगे तो चलिए मैं start करता हूँ तो यहां पर आप देखिए दो सबसे main important topic आज के सबसे पहला है organizing की data उसके बाद हम लोग कुछ basic calculations पर जाएंगे सबसे पहले हम यहां देखते है data को organize कैसे किया जाता है जब भी हम Excel पर काम करते है तो Excel में जो हमें open होकर जो data मिलता है जिस भी किसी sheet के अंदर जाता है sheet जिसके अंदर होती है उसे हम बूलते है workbook वर्कबुक का मतलब होता है it is the collection of the sheet जिस तरीके से हमारे पास world का एक document होता है उसमें pages होते हैं जिस तरीके से powerpoint पे हमारे पास document होता है और उसके अंदर हमारे पास slides होती है इसी तरीके से हमारे पर जो sheets होती है वो एक workbook के अंदर होती है अगर हम बात करें 2013 workbook की यानि excel की या फिर हम बात करें मतलब version 2016 की या फिर version 2019 की तो उसके अंदर जब आप लोग workbook create करते हैं तो उसमें by default आपको एक sheet मिलती है लेकिन अगर आप बात करें 2007 वाले version की 2010 वाले version की तो उसमें आप लोग को तीन work sheet मिलती है पैरलली एक साथ पहले से create होता हुआ अब एक point और ध्यान रखने हैं आपको जब भी हम excel पे काम करते हैं तो जो भी data हमें excel में arrange करने के लिए दिया जाता है उसको सबसे पहले हम tabular format में लाते हैं तो सबसे पहला important काम हमारा होना चाहिए कि जो भी data हमें मिले हम उसे tabular format में लाए टाबलर format में लाने के बाद हम अपने data को organize करें data को organize करने से उसका जो view होता है वो काफी simple हो जाता है जिससे हम data को असानी से search कर सकते हैं उसके उपर filtering कर सकते हैं उसके उपर हम कोई भी analysis कर सकते हैं तो data को organize करने के हमारे पास तीन तरीके होते हैं, पहला होता है shorting, दूसरा होता है filtering, तीसरा होता है grouping, हम एके करके सारे तरीके भी सीखने वाले हैं कि इन सभी ways को हम लोग कैसे use करेंगे, आगे देखे, अब मैं हाँ पर आपको सीधा practically बता हुआ, तो सबसे पहला task हमारा होग का shorting से related कि data को short कैसे करते हैं, कितने तरीके होते हैं और कौन-कौन से तरीकों से हम data को short कर सकते हैं, तो चलिए हम अपना पहला task complete करते हैं, आपको यहाँ पर Excel के एक sheet दिखाई दे रहे होगी, इसमें मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ताकि आपको यह अच्छे से दिखाई दे, अब देखें हमारे पास एक data sheet है, इस data sheet के अंदर मेरे पास यहाँ पर एक data है, जिसमें मेरे पास 4 column है, supplier id, supplier name, supplier address and contact number, अब माल जी इस data को मुझे arrange करना है, arrange in the sense, मुझे इस data को short करना है, तो data को short करने के लिए आपको सबसे पहले वो column select करना होता है, जिसे आप short करना चाहते है, माल लिजी मुझे supplier id को short करना है, तो आप देखेंगे data तो already shorted है, बट इसे मुझे descending order में short करना है, यानि मैं चाहता हूँ उनके supplier id number जिसका सबसे बड़ा हो वो पहले आजए, तो आपको क्या करना है, table के उस column पर click करना है, उसके heading वाले part को बस select करके रखना है, उसके बाद आपको home tab में जाना है, यह देखी यह रहा आपके पास home tab का option this one, इस home tab वाले option में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपका data आप देख सकते हैं, short हो चुका है, अब एक और तरीका होता है data को short करने का, मनलीजे मैं supplier name को short करना चाहता हूँ, तो यह काम भी हम कर सकते हैं, यह काम data tab में जाके भी किया जा सकता है, आप data tab में जाएंगे, यहाँ पर आपको shorting का एक और option मिलेगा, आप यहाँ जाएं और यहाँ से अपना column select करें कि किस column के उपर आपको shorting करना है, तो हम यहाँ से select करेंगे supplier name, उसके बाद जो भी order आपको देना है, वो order आप यहाँ पर दे सकते हैं, मैंने यहाँ पर order दिया A to Z, अब हम इसे ok करते हैं, जैसे आप इसे ok करेंगे, आपका data A to Z के order में short हो जाएगा, इसी काम को करने का एक और तरीका होता है, कोई भी data अगर आपको short करना है, जो काम हमने data से short वाली window को open करके किया था, यही window हम home tab से भी open कर सकते हैं, home tab पे जाना है, सबसे पहले पूरा table आपको select कर लेना है, इसकी shortcut की आपके पास होगी control A, control A दबाते ही आप पूरा table select हो जाएगा, उसके बाद आपको editing group में जाना है, यहाँ पर आपको shorting and filtering में लेगा, इस पर आप जाएए और यहाँ से custom short पर आप click कर दीजे, जैसे आप custom short पर click करेंगे, same window आपके सामने फिर से आ जाएगा, अब यहाँ से आप कोई भी column select कर सकते हैं, उसके कोई सभी process clear है, कोई doubt हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अगर कोई doubt नो हो और आपके सभी process clear हो तो आपको simple एक confirmation देना है, हाँ या ना बोलके, ताकि मैं अपने दूसरे topic पे move on कर सकूँ, हाँ जी sir, Anil sir, Arvind sir and Divakal sir, अगे, got it, चीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने second topic पे, तो इसको मैं minimize कर देता हूँ यहाँ आपकर, slide पे जाएंगे, slide से देखेंगे हमारा second topic किसके बारे में है, so हमारा second topic है, shorting the data in the workbook by using custom short, यानि custom short का use करके data को कैसे short किया जाता है, अभी जो हमने data short किया था, उसे हम बोलते हैं simple shorting, यानि वो एक general shorting होती है, जो बहुती असान होती है, एक ही level पे की जाती है, लेकिन हमारा अगर shorting का level भढ़ जाए, यानि data के अंदर data को short करना पड़े, तो हम उसे कैसे करते हैं, वो हमारा custom short के through ही possible है, चलो देखते हैं ये काम, तो मेरे पास यहाँ पर एक ओर data sample है, आपको, मैं इसको जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ, अब देखे, मेरे पास एक data set है, data set मेरे पास एक membership का data set है, जिसमें आप कोई plan अगर purchase करते हैं, तो आपको एक member ID दे दी जाती है, जैसे हम जिम में जाते हैं, तो हम जिम के एक plan purchase करते हैं, जिसमें मुझे 6 मेने की membership, या 3 मेने की membership मिलती है, तो कुछ इस तरह का data set मेरे पास यहाँ पर मौजूद है, जिसमें मेरे पास कुछ columns है, member ID, first name, last name, gender, address, contact number, plan ID, अब मालने जिए हमारे boss ने हमें एक task करने के लिए दिया, उन्होंने कहा कि plan ID के base पर आप नाम को short करें, तो मैं चाहता हूँ पहले plan ID जितने भी record हैं, वो सभी short हो जाए, उसके बाद नाम के जितने भी record हैं, वो short हो जाए, तो इस काम को अगर हम करने जाते हैं, तो कैसे करेंगे, normally अगर हम करते हैं, तो हम कैसे करते हैं, हमारे दिमाग में क्या idea आता, सबसे पहले हम plan ID को select करते, उसके बाद यहां से shorting करते, A to Z, तो यहाँ पर क्या हुआ, जितनी भी plan ID हैं, वो short हो गई है, अब मुझे plan ID 1 वाले record को check करने हैं, तो मैं plan ID 1 वाले record के पास गया, और यहाँ पर जब जाकर मैंने इन records को देखा, तो मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ, कि यह जितने record हैं, यहाँ पर आप देखिए, यह वाले record, यह भी record short होने चाहिए, यह record भी मेरे को short चाहिए, तो माल लेजिए, last name वाले record के पास मैं आया, तो यह record मेरे पास shorting order में होने चाहिए, तो बटी record तो shorting order में नहीं है, कैसे नहीं है, जड़ा देखिए, B, उसके बाद M आ रहा है, फिर L आ रहा है, यह तो गड़बर है, KLM होता है, यानि ML के बाद आता है, तो यह data short नहीं है, तो हमें जाहिए, कि जब plan ID short हो जाए, उसके बाद नाम भी short होने चाहिए last name, तो हमारे दिवांग में idea आया कि क्यों ना last name को short कर दे, तो हमने इस data को select किया, और यहां से इसको short कर दिया, लेकिन यहां से गड़बर हो गया हमारा का, क्या गड़बर हुआ, यह data तो आपको short हुआ, बट plan ID आपकी de-shorted हो गई है, यानि यह mismatch हो गया है, तो इसको बोलते है multi-level shorting, यानि एक data को short करके, उसके अंदर आने वाले दूसरे data को short कैसे करते हैं, चलो देखते हैं, ये काम हम कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले आपको पूरा table select कर लेना है, पूरा table select करने के बाद, shorting पर वापश जाना है, यहां पर आपको मिलेगा custom short, custom short पर जब आप आएंगे, तो यहां से आप अपना level दीजे, सबसे पहले आपको parent select करना है, parent का मतलब होता है, सबसे पहले आप कौन सा data select करना चाहते हैं, यानि top level पर किस data को short करना है, तो मुझे top level पर जो data select करना है, और जो short करना है, वो है plan id, so first मैं select करूँगा plan id, उसके बाद data को short कर जाएगा, एक order आप यहां पर देंगे, smallest to the largest, जो भी आप order रखना चाहते हैं, वो दे दीजे, अब इसके बेस पर एक level और add करना है, यानि मैं चाहता हूँ, मैं Excel को यह कहना चाहता हूँ, कि पहले Excel को मैंने बूला कि plan id को short करें, plan id को short करने के बाद, उसके अंदर जो last name आता है, उसको short किया जाए, तो मैं यहाँ पर एक level add करूँगा, level को add करने के बाद, यहाँ पर मैं column का नाम दूँगा, that is last name, उसके बाद मैं यहाँ पर order दूँगा, a to z, जो भी order आप देना चाहें, अब आप इसे ok कर देशें, अब मैं आपको यह data एक बार verify करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे, मेरे पास plan id यहाँ पर shorted है, मैं सबसे पहले one number का record select करके आपको दिखाता हूँ, तो आप इसको जब verify करेंगे, तो आप पर alarm आप देख सकते हैं, यह पूरे order में short हो चुके हैं, देख सकते हैं, KLMN, यह order short हो चुका है, अब मैं आपको 2 का भी एक data verify करके यहाँ पर दिखा देता हूँ, यह मेरे पास 2 का record है, इस record को भी अगर आप check करेंगे, तो यह last name जितने भी मेरे पास हैं, यह already short हो चुके हैं, अब यहाँ पर हम कितने level तक shorting कर सकते हैं, आप इसके अंदर 8 level तक ही shorting कर सकते हैं, मेरा मतलब है, plan ID के बेस पर आपने last name को short किया, लाश्ट नेम के बेस पर आप first name को short कर सकते हैं, first name के बेस पर आप जो चाहें वो short कर सकते हैं, यानि अगर आपके पास कोई census का data आजा है, जिसमें यहाँ पर countries लिखी हो, what it, तो सबसे पहला आप country को short कर सकते हैं, फिर country के base पर आप short कर सकते हैं उसकी state को, फिर state के base पर आप short कर सकते हैं उसकी district को, फिर district के base पर आप short कर सकते हैं cities को, फिर cities के base पर आप short कर सकते हैं ward numbers को, तो इस तरीके की shorting करके आपको क्या फायदा होगा, आपका data जो search आप कर रहे हैं बड़ी असानी से आप असानी से search क कर पाएंगे मालीजी किसी ने आपको बोला कि New York किसी ने आपको बोला कि US के अंदर New York के अंदर फलाना Ward number की details मुझे दीजे तो हम पूरे data को जब search करेंगे Ward number repeat हो रहे होंगे तो हम सीधा यहाँ पर पहले country को शॉट कर लेंगे उसके बाद हम स्टेट को शॉट कर लेंगे तो सीधर New York वाले section पर हम जाएंगे फिर हम Ward वाले section पर जाएंगे तो वो data हमें असानी से मिल जाता है इसको हम बोलते हैं multi-level shorting तो मैं आता हूँ आप लोग के पास confirm करने के लिए कि आप लोग को यह समझा आया अगर कोई problem है तो आप मुझे कह सकते हैं कि प्लीज confirm करें multi-level shorting के लिए रूँए आप लोग को अनिल सर अर्विंद सर और दिवाकर सर हाँ जी बूले हाँ आप इसको एट लिवल तक ले जा पाएंगे इतनी जरूरत वैसे पड़ेगी नहीं कभी आपको क्योंकि मैंने भी काम किया है ऐसा नहीं है मैंने माइस पर मतलब काफी काम किया हूँ है मेरा काफी experience है हम इतना अंदर जाते नहीं है मैक्सिमम आप कभी भी जाएंगे शॉर्टिंग लिवल पर पांच या शे शे तक बहुत हो जाएगा आपका आप नहीं जाएंगे आगे बहुत रेयर चांस होगा अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर अब आपर पास शॉर्टिंग का एक तीसरा टाइप होता है जिसको हम बोलते है कस्टम लिस्ट चलो देखते हैं इसका एक्जांपल ये कस्टम लिस्ट क्या होती है और अब और आफ फिर से देखिए मेरे पास एक डाटा है जो कि एक एपलोई का डाटा है उन्होंने जिस भी मंत में अपनि ज्वाइणिंग लिया है तो उनका यहां पर मंत to join Expect आप देख सकते हैं, उनके employee ID मेरे पास है, उनका नाम यहाँ पर है, और उनकी designation यहाँ पर लिखी हुई है, अब माल लिजे हमारे boss ने या हमारे manager ने हमको इस पर काम करने के लिए बोला, और हमको बोला, कि जो भी data आपको दिखाई दे रहा है, इस data को आप descending order में short कीजे, तो Z for Jabra, वो सबसे पहले आएगा, यानि September का जो महिना है, वो सबसे पहले आजाना चाहिए, Alphabetic order में, तो यहाँ पर यह जो हमारा normal shorting होता है, ascending और descending, वो काम नहीं करेगा, अगर मैं इसको ascending order में लगाता हूँ, एक normal way के अंदर, तो April का महिना पहले आजाएगा, क्योंकि A K4 Apple पहले स्टार्ट होता है, Alphabetic order के अंदर, तो इस तरह की जो list होती है, उनको हम manual तरीके से short नहीं कर सकते है, एक general way में short नहीं कर सकते है, उसको short करने के लिए हमें एक custom list का सारा लेना पढ़ता है, तो कुछ ऐसे data हमारे पास already मौझूद होते है, जो Excel के अंदर पहले से predefined करके उनकी shorting बना कर दे दी जाती है, लेकिन कुछ data ऐसे भी होते हैं, जिनकी list हमारे पास already Excel की sheet में नहीं होती है, तो मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा, कि कौन से sheets हमारे पास, कौन सा data पहले से custom list के अंदर मौझूद होता है, और कौन सा data मौझूद नहीं होता, त उसे कैसे बना सकते हैं, तो सबसे पहला example हम भी दिखते हैं, इस data को हम कैसे short करेंगे, month of joining को, तो सबसे पहले आपको ये पूरा table ऐसे select कर लेना है, अब मैं इसको descending order में short करना चाहता हूँ, या किसी भी order में आप short करना चाहते हैं, वो आपके उपर होता है, तो मैं पहले इसको random कर देता हूँ, ताकि ये गडबर हो जाए, random कैसे करूँगा, employee name को यहाँ पर short करके, अब आप देख सकते हैं, ये data मेरा random हो चुका है, अब मैं month of joining को अगर short करना भी चाहूँगा, तो होगा नहीं है, देखे, A to Z मैंने order दिया, तो April का महिना पहले आ गया, अब इ जाएंगे, तो यहाँ पर आपको column select करना है, that is month of joining, उसके बाद आपको क्या यहाँ पर value देनी है, कि मैं इसकी values को short करना है, ये already by default अपने आप आप आ जाता है, आपको यहाँ कुछ नहीं करना है, order पर आपको जाना है, order पर जब आप जाएंगे, तो ये दोनो order आपको द दिखा रहता है, तो जैसे कि days हो गए, Monday to Saturday, इसी तरीके से आपके पास month हो गए January to December, तो आपको अपना data देखना है, कि आपके पास data कौन सा है, तो मेरे पास यहाँ पर जो data है, वो month का है, और वो complete word में लिखे हुए, तो मैं इस वाली series को select करूँगा, इस वाली series को, ये करने के बाद वो इस order को pick कर लेगा, अब इस order के तहए वो आपके इस column को short करेगा, आपको okay करना है, जैसे आप okay करेंगे, आप देख सकते हैं, आपका जो data है, वो shorting order पे चला जाएगा, अब मैं आपको एक और data दिखाता हूँ, जो list में मौझूद नहीं होता, तो उसको क यह roll number के according मेरा data short हो जाएगा, अब नाम को short करना है, तो नाम को भी मैं असानी से short कर सकता हूँ, लेकिन class name में गडबड हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर यह alphabetic order में नहीं है, मतलब अगर मैं shorting के बात करूँ, descending order में या किसी भी order में अगर मैं बात करूँ, तो सबसे पहले 10th आना चाहिए, फिर 12th आना चाहिए, फिर उसके बाद BC आना चाहिए, फिर उसके बाद MCE आना चाहिए, यही order होता है मेरे Utd, अगर मैं यहां पर हटाकर में हाँ लिग देता हूँ, 6th और इस class को मैं change करके लिग देता हूँ, let us suppose BC रहने में देता हूँ, अगर मैं इसको शॉर्ट करके देखता हूं चलो देखते हैं कि शॉर्ट करके कौनसा ओडर मुझे देता है मैंने A to Z का ओडर दिया तो A to Z का जब मैंने ओडर दिया तो 6th क्लास पहले आना चाहिए था लेकिन वो तो नहीं आया चलो इसको Descending Order में देखते हैं तो Descending Order में दिया तो इसने पहले मेरेको BCA देखते हैं फिर 6 देखते हैं BCA के बाद 6 थो जी नहीं होता है BCA से पहले उसने 12th किया हुआ तो यह दोनो ओडर गलत हो गए है तो अब मुझे इसको एक क्लास का जो ओडर होता है उस ओडर में डाटा को अरे टास्क एक एकसरसाइज करने के लिए दूँगा जो आप घर पर प्रैक्टिस कर सकते हैं तो अभी देखें मैं इस डाटा को कैसे शॉट करूँगा सबसे पहले आपको पूरा डाटा स्लेक्ट करना है अपना कस्टम शॉट पर जाना है यहां से आपको स्लेक्रनी है क्लास कॉलम अब यहां पर जब आप Options लिस्ट पर जाना है और इसके अंदर जाकर अपनी लिस्ट को चेक करें क्या ऐसा ऐसा कोई लिस्ट यहां पर मवजूद है तो आप देखेंगे यहां एक नया पाउड करूँगा तो आपको लिश्ट पर क्लिक करना है यहां पर आपका पॉ जो data मेरे पास था, उसको मैंने एक order दे दिया है हम पर, अब इसको हम add कर देंगा अपली list में, तो ये list में data मेरा add हो जाएगा, उसके बाद इसी list को आप select करें, ok करें, आपकी list इस order के अंदर चली जाएगी, अब आप इसे ok करें, Excel आपके उस list को short कर देगा, आपके order में द instructor है, वो सबसे उपर आने चाहिए, ठीक है, उसके बाद नीचे नीचे जाते वे rank को high करने, तो जो instructor है वो उपर आने चाहिए, फिर उसके नीचे designer आने चाहिए, उसके नीचे executive आने चाहिए, उसके नीचे फिर manager आने चाहिए, फिर उसके नीचे आपके, जो होते हैं, क्या तो यह एक order हो गया है जो कि पहले से से नहीं है तो आप इस तरह का data लेंगे यहां से उसका एक order बनाएंगे वहाँ पर फिर order के base space data को आप arrange करेंगे तो यह आपका task होगा तो मैं आता हूँ आपकी sheet पर मतलब communication window पर जहाब आप मुझे confirm करेंगे इस इस किलियर तो आल अफ यू आप यूज कस्टम लिस्ट अ कि अनि अधर डाउट अनिल सर अनिल सर अनिल सर काम हो पा रहा है आप एक बार चेक करें माइक का कोई problem हो तो लेकिन confirmation जरूर दें चैट विंडो का इस्तमाल आप कर सकते हैं मैसिज लिकर चली अम आगे बढ़ते हैं अगले टापिक पर या दिवा के सार कुछ कहना चाहते हैं तो आप बोल सकते हैं या if you don't have that list if you don't have that list in your excel sheet or in your excel template window then you have to enter manually then you can short it क्योंकि computer अपने आप नहीं समझेगा कि कौन सा data आपके पास मौजूद है तो अगर आपके पास कोई data है then you have to enter it manually create the list and add it inside your excel sheet so that जब भी आपको कभी जरूर थो उस data के हिसाप से data short करने की तो आप उस order को डाले और वो data short हो जाए जैसे हम किसी office में काम करते हैं और इस तरह कि post का data हमरे पास बार बार लगाता रहता रहता है तो हम क्यों ना उसकी एक list बना के अपने पास excel में रख लें थाकि मुझे manually उस list को बार बार short ना करना पड़े एक बार मेरे पास list त्यार हो जाएगी तो हम कभी भी उसका इस्तिमाल कर सकते हैं by using custom list हाँ जी हाँ कर सकते हैं बिल्कुल वो आपकी हर excel में रहेगा यह नहीं कि सिरफ इस एक्सल की workbook में रहेगा वो आपके excel में रहेगा आपके पास ठीक है वो रहेगा आपके पास हो वन टाइम efforts है एक बार आपको डाल के लगाना जरूर पड़ेगा कि हाँ एडिट तो आप कभी भी कर सकते हैं लिस्ट पर क्लिक करके आप उसको जब चाहें तब एडिट कर सकते हैं मैं आपको दिखा देता हूं जैसे यह लिस्ट मेरे पास थी अब मुझे कभी भी आडिट करना है तो एडिट करने का तरीका वही रहेगा आप इस लिस्ट पे वापपस जाये और यह लिस्ट आपके बास है अडिट कर सकते हैं तो अब यह लिस्ट आपके बास है अगला यह बहुत ही सिंपल है filtering of data filtering of data का मतलब होता है select the specific data from the complete dataset जैसे आप यहां देख सकते हैं कि मेरे पास एक complete dataset है इसमें काफी सारा data मेरे पास available है अब मालने चे मेरे manager ने मुझे बोला कि मुझे एक report बना कर दे हैं और मुझे report के अंदर वो data आप provide करें जिनकी category id 8 है यानि 8 है तो अगर हमें filtering का use करना नहीं आता है तो बन्दा क्या करेगा एक एक data यहां से copy करेगा अगली sheet में paste मारता जाएगा फिर एक data copy करेगा अगली sheet में paste मारेगा तो इसमें काफी time waste होता है तो सबसे simple तरीका क्या है कि आप data के उपर filtering का इस्तमाल करें filtering लगाने का shortcut की होता है control shift L, I again repeat control shift L, अगर clear है तो अच्छी बात है, अगर clear नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ, उसका shortcut की होता है control plus shift plus L for loy, तो यह shortcut की है, इसका आप इस्तमाल कर सकते हैं, किसी ने not नहीं किया है तो वो note कर लीजेगा, control shift plus L, तो देखिए मैंने इसके उपर filtering का option है वो लगा आपको allow करना है, वही data आपको मिलेगा, जो data आपको allow नहीं करना है, वो data allow नहीं होगा, अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि मेरे पास हर column के उपर एक filter बटन आ चुका है, तो मुझे जिस column के according data चाहिए, उस column के उपर आप click करेंगे, एक drop down list open हो जाएगी, देखिए य यह drop down list होती है, यह open हो जाएगी, यहाँ पर यह सभी data को select करके ला रहा है, मुझे इसको बोल ला है कि सभी data को select नहीं करना है, हमें सिरफ data number 8 को permission granted करें, आप okay करेंगे, जैसी आप okay करेंगे, तो data number 8 जितना भी होगा, वो आपको देख जाएगा, यह report मेरे पास आ चाहिए अब इस report को मैं copy करके किसी भी boss के पास भेज सकता हूँ, तो आप इसको filter लगा के किसी के पास ना भेजें, उससे problem होता है, आपको सिरफ यह data उन्होंने मांगा था, आप इसको copy करके किसी भी दूसरी sheet पे डालें और यह भेज दें आगे, और इसका column वगएर आप adjust कर सकते है, column adjust करने के लिए आप इसको select करें, और कोई भी column का एक जो height होता है, आप एक का height decide कर लें, बाकी सभी का height अपने आप decide हो जाता है, देखिए रहा, और बाकी column कैसे automatic height होते हैं, यह आप जब VBA करेंगे, तो VBA में आपको बताए जाएगा कि column automatic कैसे height होता है, तो यहाँ प सिरफ button पर click करेंगे, वो अपने आप format हो जाएगा data, तो यह हम VBA में सीख लेते हैं, तो अभी मेरे को जैसे यहाँ पर manually देखो सब काम करना पड़ रहा है, इसकी height कितनी है, इसकी width कितनी है, तो मुझे यह manually करना पड़ेगा, तो इसमें time ज्यादा लगता है, यह हमारा manual क लेकिन VBA अगर हमें आ जाता है, तो यह automated हो जाता है, बटन दबाना होता है, सब काम अपने आप हो जाता है, तो इसके लिए code लिखना पड़ते है, वो थोड़ा high level पर चला जाता है, अभी हम इसकी बात करते है, तो अभी देखिए आपके पास data यहाँ पर आ चुका है, च पता भी नहीं चलेगा कि किसके उपर filter लगा हुआ है, किसके उपर नहीं लगा हुआ है, एक एक करके चेक करना पड़ेगा, अब पता लगा, अच्छा, यहाँ लगा हुआ है, इसको अटाएंगे, सभी को select करेंगे, तो सबसे असान तरीका होता है filter को check करने का, अगर आप आप घ्यान से देखेंगे, जो filter बटन होता है, उसके नीचे एक तरह का यह निशान आ जाता है, आप देख सकते हैं, डबल निशान हो जाता है, इसका मतलब इसके उपर filter option लगा हुआ है, बाकि किसी के उपर filter option नहीं लगा हुआ है, तो simply आप इसका use करके, उसी filter बटन को click करके वहाँ पर जाकर check out कर सकते हैं, इस option पर filter लगा हुआ है, तो अगर आपको इसका filter remove करना है, तो filter remove करने के लिए यहाँ पर आपको button दिया दे जाता है, एक option दिया जाता है, clear filter, आप इस पर click करें, आपका filter यहाँ से clear हो जाएगा, तो यह तरीका हुआ, कि अगर आपको filter हटाना हुआ अपने data set से, तो ऐसे आप हटा सकते हैं, एक दूसरा तरीका दे कि बहुत ही simple है, माल लिजे मैं इस पर दुबारा से एक filter लगाता हूँ, मैंने यहाँ पर record, multiple record भी मैं select कर सकता हूँ, जैसे record number 5 और 8, इनको मुझे allow करना है, so it will just give me the order 5 to 8, अब मैं इसको एक इसके उपर भी column के उपर filter लगा हूँ है, वो हटा दीजे, ताकि हमारे सामने हमारे normal data हमारे पास आजए, तो एक एक करके अगर column पे आप काम करेंगे, तो बहुत समय आपको लग सकता है, हो सकता है data set आपके पास 500 column का हो, तो आप एक एक करके column चेक करेंगे, बहुत time waste तो filter button हटाना कैसे, दुबारा से आपको वही key press करना है, control shift L, तो filter button हटते ही सारा filter खतम हो चुका है, आपके पास जो complete data था, वो complete data आपको दुबारा मिल गया, अब फिर से filter button apply कर दें, तो तुरंत आप महां से जो filter लगा हुआ था, वो हटा सकते हैं, ये तो हुआ, नुमेर filter option पर जाना है, search में जाके यहां पर type कर देना है radio, तो ये filter जो option होता है, वो automatically on record को pick कर लेगा, जिसमें radio आ रहा है, आप ok करें, that's ok, report आपका बन के तयार है, कभी भी filter अटाना हो, control shift L कर दें, कभी भी filter लगाना हो, control shift L कर दें, multiple level filter भी आप लगा सकते हैं, जैसे कि, record select करन तो मैंने हाँ पर multi filter लगा रखे हैं, यानि मैंने product भी वो select के हो है, जो wireless का हो, और वो भी product category जिसके 10 आती हो, तो मेरे पास वो record आजएगा, अब मैं इसको उपर report बना के, मतलब आगे जो भी है, वो आप भी सकते हैं, अब filter अटाने की बात आती है, तो आप एक एकर के filter option को समझ पाए, filter में कोई problem, कोई doubt आप पुछ सकते हैं, दिवाकर सर, okay, और विंद सर, okay, I got it, now, go to the task number 5, grouping the data in the workbook, यह भी बहुत ही simple है, data को group कैसे किया जाता है, चलो उसको भी एक बार हम देख लेते है, okay, तो यहाँ पर देखिए, मेरे पास एक data है, जो की sales report का data है, division के अलग-अलग sales report यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि आप लोग को यहाँ system पर दिखाई दे रहे हैं, अब यह data अगर हम किसी को show करते हैं, तो यह पूरा data, अगर मुझे पास मालेजी, यह client आता है, और वो Australian division से connected है, तो मैं उसको जब यह data show करता हूँ, तो वो अपना data तो देखे गए, देखेगा, साथ में European division का भी data देख लेता है, तो मुझे इस data को ऐसा कुछ करना है, कि यह data उसको दिखाई ना दे, तो मैं data को group करके अपने पास रख सकता हूँ, और according to the client requirement, data को open और close कर सकता हूँ, तो हमें क्या करना होता है, वो देखिए, आप इस data को select करें, जो Australian division का data है, उसके बाद आपको data tab पे जाना है, यहां से आपको group पर click करना है, जैसे आप ही करते हैं, आपका data group हो जाएगा, यहां पर आपको minus करने यह निशान दिखाए देगा, जैसे आप इस पर click करेंगा, आपका data collapse हो जाएगा, देखिए, यह data hide हो चुका है, same process आप सभी के साथ कर सकते हैं, तो जितने भी data set आपके पास है, आप सभी के साथ यह apply कर दें, आपका data totally group होता चले जाएगा, ऐसे, और जो दूसरा client हो का, उसको data वहाँ पर visible नहीं होगा, वो उसको देख नहीं सकता है, जब तक आप ना चाहें, जब तक आप उसको permission नह नहीं देंगे, आप उसको open करके नहीं देंगे, वो data को देख नहीं पाएगा, तो इससे हमने क्या करा, row को group कर दिया, अब आपको American division का data अगर कभी show करना है, तो आप American division के data पर click करें, वो data आपको show होने लगेगा, इसी तरीके से, जैसे आपने row को group किया है, वैसे ही, आप column को भी group कर सकते है, माल लेजे मुझे quarter का भी data, यानि किस-किस quarter का data मैंने यापर open कर रखा है, बना रखे है report, वो भी मुझे show नहीं करना है किसी client को, तो आप इसको select करें, select करने के बाद इसको भी group कर दें, तो आपकी जो column है, वो भी group हो जाएंगे, देखे, completely group हो चुका ह सारा data, अब आपके पास सिर्फ division, division का data हम लोगों को यहाँ पर दिखाई देता है, अब कोई division का बंदा है, American division का, उसकी report मुझे check करनी है, हम click करेंगे हाँ पर, तो यह report उसके 4 अलग-अलग components में हम देख सकते है, अगर वो हर quarter की detail बगएर भी मांगना चाहता है, तो हम इस पर click करेंगे, अब मैं उसको quarter wise sales report भी दिखा सकता हूँ, यह तो बात हुई data को group करनेगी, कभी in future अगर आपको वो data ungroup करना हो, तो कैसे करते हैं, देखे, जिस column को आपने group कर रखा होता है, कैसे पता चलता है, कौन-कौन से column आपने group कर रखे हैं, start यह देखे, B से लेके F तक जा रहा है, तो आपको F तक data select नहीं करना है, इसका पता करने का simple तरीका होता है, अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो जो column आपने select के थी, उसके उपर dot का निशान आ रहा है, अगर आप देखेंगे, तो जहां-जहां पर भी dot के निशान आते हैं, वो data select किया जाता है, और उसके बाद ungroup कर दिया जाता है, यह देखें, अब जैसे मुझे यह data ungroup करना है, तो यहां पर आप left hand side पर देख सकते हैं, dot के निशान आ रहे हैं, तो जहां dot के निशान है, simple आपको वो data select करना है, data को select रने के बाद आपको यहां से ungroup करना है, तो यह process होता है data को group और un information window pick, क्या grouping ungrouping is clear to all of you, करना पड़ता है एक तो होता है यहां से सлекड़ करना यहां से श्लेक्ट करना है? यहां से इसatoreल में और विसमें भी आठ लेवल तक का ग्रूपिंग होते है कि नुदि आपको जरहा और अब हुसक्त है से मेरा क्या मतलब है सबसे पहले इस पूरे डाटा को आम अंग्रूप कर लेते हैं फिर वह आठ लेवल का क्या सीन होता है वह आपको मैं बताता हूं अभी यह भी अंग्रूप करती है मैंने यह पूरा डेटा ही गुरूप कर रखा है यह पूरा डेटा गुरूप कर गया जित्ता भी रिकॉर्ड मेरे पास है अब इसके अंदर मैंने एरोपियन अमेरिकन और एशियन डिविजिन का डेटा हाइट कर रखा है अब इसके अंदर मैंने अमेरिकन डिविजिन का डेटा हाइट कर दिया तो मैं तीन लेवल तर जा चका हूं चौथा लेवल अभी उपन है मेरे लिए इस तरीके से मैं आठ लेवल तक अंदर जा सकत हूं आब इसमें लेखिए होता है किया है कोई आया और इसको मै ने derived दिखाया कि किस किस डिविजिन का डाटा मेरे पास में न उपन किया तो यह शू कर रहे है बाकर कि division बीच में बंद कर रखियेंगे, दिखानी नहीं थी मुझे, मैंने दो डिविजन दिखा दिया सिरम और के उन के लिए इसके बीच हो और भी data über समझना ऐसे तो यह जब मैं open करता हूं तो माले जो सारी countries खुल गई country के अंदर का data मुझे खुलना है तो state खुल गई उसके अंदर क्या-क्या data है फिर हमें उसके अंदर भी जाना है तो हम इसके अंदर चलेगे तो उसके अंदर का data आगा है फिलिपकार्ट में नहीं देखते हैं आप लोग जो वैब application होती है तो categories होती है जब हम electronic पर click करते हो तो electronic की record आ जाते हैं सारे ठीक है फिर उसके अंदर भी type होते है laptop पर जाना है कि mobile पर जाना है तो मैं जब उसके अं आप ऐसे group कर सकते हैं अंदर से अंदर जाके तो art level तो होता है यह भी यह भी हमें ध्यान रखना है उससे ज्यादा नहीं होता है अब मैं आता हो आप लोग के पास screen पर आप अपने सवाल पूछ सकते हैं अगर आपके पास एक्सल फॉर्मेट है यानि एक्सल की फाइल है या फिर आपके पास एसवी की फाइल है दोनों के पर सेम काम करेंगा नो इश्य चले अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टास्पर तो यहां पर आपके सामने question भी है what is the maximum number of level you can create for each group in Excel workbook तो कितने level तक हम grouping कर सकते हैं उसका answer 8 होता है 8 से जादा grouping set नहीं बनते हैं इसके दू तरीक है हमारे पास है पहला है data validation दूसरा है conditional formatting तो data validation देखने हैं पहले ही वो क्या कहता है इसका मतलब होता है अगर हम user को allow करना चाहते हैं कि वो वही data sheet के अंदर Excel के अंदर cell में enter कर सके जो हम चाहते हैं करवाना जो validation हम अपने sheet में create करते हैं that is the part of the data validation तो इससे दो feature हमें पता लगते हैं पहला feature है by preventing the user from entering the invalid data इससे हम user को गलत data enter करने से रोक सकते हैं दूसरा अगर user गलत data enter कर भी देता है तो जो data validation आपको Excel के अंदर दिया गया है इस feature में आपको एक और feature दिया जाता है अगर कोई data गलत enter हो भी जाता है Excel sheet के अंदर तो भी आप इस feature का इस्तमाल करके उस data को highlight कर सकते हैं सर्कल कर सकते हैं कि कौन-कौन सा data invalid है ताकि आप अपनी उस report को अपने नीचे सब कुलिक को दिखा सकें और बता सकें कि आपने इस report में यहां यहां पे गलतियां की है चलो दिखते हैं इसमें और क्या कर सकते हैं इसका एक task हमारे पास है 1.6 चलो अब practically दिखते हैं इसको अगरके तो यहां पर मेरे पास एक data sheet है और इस data sheet में एक report है जिसमें मुझे sales details enter करनी है कि किस person ने किस category की किताब को कितना sales किया है वो quantity मुझे यहां पर enter करनी है तो जो भी quantity यहां पर enter होगी अब मैं validation लगाना चाहता हूँ कि कोई भी user जब यहां पर कोई value डाले तो वो negative नहीं होनी चाहिए क्योंकि किताब की sale हुई है तो अगर उसने कोई sale नहीं भी करिये किताब की तो maximum जो quantity sold हुई होगी वो 0 हुई होगी minus 5 तो नहीं हो सकता न यह गलत होगा और नहीं वो यहां पर कोई text value एंटर कर सके और नहीं वो यहां पर कोई point में number डाल सके यानि कोई किताब जब उसने sale करिये होगी तो किताब उसने पूरा बेचा हुआ ऐसा तो नहीं है ने कि साड़े 4 किताब बेचा चार किताब और आदा किताब फार्ट के दिया ऐसा तो नहीं होगा तो हम यहां पर चाहेंगे कि जो entries होनी चाहिए वो whole number की होनी चाहिए whole number का मतलब होता है without decimal number उन्हें हम बोलते है whole number तो यहां पर entry होनी चाहिए whole numbers की ना तो वो text accept करेगा ना वो decimal number accept करेगा और दूसरी शर्त आपकी यह रहेगी कि जो भी data यहां पर enter हो वो कम से कम 0 होना चाहिए उससे बड़ा कितना भी हो सकता है negative value नहीं होनी चाहिए तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए आपको rule set करना है यहां पर validation लगाना है तो चलो देखते है validation कैसे लगेगा पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है हमेशा जहां पर आपको validation लगाना होता है वो cell select करने होते हैं यह सबसे पहला criteria है दूसरा criteria जब आप उसमें को validation लगाते है तो दिमाग के अंदर आपको rule set करना पड़ता है कि किस तरह का validation आप लगाना चाहते हैं अंदादुन नहीं जाना है जैसे हम border पर अंदादुन चले जाए तो हम माले जाएंगे तो border पर जाने से पहले पूरी तयारी होते है जिसको हम बोलते है pre-training यानि pre-exercise पहले pre-yoodh होता है तो इसी तरीके से जब आप इसके अंदर को validation लगा है तो पहले plan होना चाहिए कि क्या लगाना चाहते है अदरवाई सारा खेल खराब हो जाएगा आपको कहां जाकर validation लगाना है go to the data tab then data validation data validation में जब आप जाएंगे तो यहां आपको मिलेगा setting करने का option तो आप setting वाल करें whole number whole number allow करने के बाद आप यहां पर अपनी condition लगा दें अब देखें मैं हाप condition में क्या लिखूंगा मैं आप लिखता हूं greater than और equal to यह मैंने condition ली value डाली किस के साथ 0 के साथ तो मैं चाहता हूं यहां पर जो भी value हो या तो वह 0 के बराबर हो या उससे बढ़ी हो condition हमारी लग गए condition आप कैसी भी लगा सकते हैं सिर्फ IQ हमें हमारे पास होना चाहिए कैसा लगाना चाहते हैं माले जै मैंने condition देती greater than तो मैं greater than 0 लिखूं गडबड हो जाएगा तो 0 accept नहीं करे गई तो मैंने लिखा minus 1 यह समझ जाएगा minus 1 से बड़ा 0 होता है तो 0 accept करेगा उससे बड़ी value accept करेगा minus 1 नहीं करेगा तो आप यह भी लगा सकते हैं यह भी okay है अब एक चीज़ और अगर user गलत value डालता है तो क्या होना चाहिए error video पर जाएगे जो भी error message आप दिखाना चाहते हैं अपना title देना चाहते हैं वो title लिखें मैंने यह लिखा error उसके बाद message जो user को आप देना चाहते हैं अगर वो गलती कर रहा है तो आप उसको बोल सकते है please enter positive data value तो मैंने उसको एक message दिया साथ में कोई symbol अगर आप उसको देना चाहते हैं मैं उसको warning देना चाहते हूँ अब आप इसे okay कर दें अब इसमें जब भी data enter होगा वो negative नहीं होगा वो text नहीं होगा वो point में नहीं होगा चलो try करते हैं मैंना लिखा 10 enter किया इसने तुलत मुझे एक warning दिया मैंजी window खुली window जो title मैंने बनाया था error वो मु चुका है कोई बात नहीं लेकिन आब आप उसको बता सकते हैं कि होशो हवास में आपने data गलाट एंटर किया है computer ने तो आपको warning किया था आपने फिर भी गला data एंटर किया इसलिए वो अब इसको एंटर नहीं करेगा अब इस data को correct करेगा चलो मैंने आप 12 लिखा data enter हो गया तो ए रिपोट पहले रिव्वी होगी वो गलती देखेगा इसमें कहां-कहां गलती है तो गलती देखना बहुत इसान है वो कैसे देखेगा गलती यहां को देखे मैं इसमें कुछ entries कर देता हूं गलत एंटरी भी कर देता हूं कुछ जब भी गलत entries में होई थी तो उसको warning मिली थी बट फिर भी उसने गलत entry करी कोई बात ने अब जो जो गलत entries में हैं आप कैसे उसको पकड़ेंगे आप वापिस यहाँ पर जाएं यहाँ पर जाने के बाद डाटा वैलिडेशन पर जाएं डाटा वैलिडेशन पर जवाब जाएंगे तो यहाँ पर एक drop-down list होती है यह वाली इस पर click करें यहाँ आपको मिलेगा circle invalid data आपको इस पर click करने जो भी data गलत था वो तुरंत यह आपको बता देगा report को तुरंत mail में remail कर दें reply में डाल दें कि आपने data गलत एंटर किया हुआ है तो इस तरीके से हम sheet के अंदर data validation लगा सकते हैं चलो एक task और में इसके अंदर बताता हूँ कि uncircling data आप कैसे लगा सकते हैं प्रोसेस रहेगा थोड़ा data change हो जाएगा मेरा तो मेरे पास यहां पर आप देख सकते हैं कि salary sheet है तो salary sheet में मेरे पास employee की ID है नाम है basic salary है और जो भी कुछ salary information में payroll slip में होता है वो सारा data यहां पर है तो यहां पर गलती से negative entries हो गई हैं आप देख सकते हैं किसी के basic salary नेगटिव नहीं होता है और किसी का ह्या भी HR नेगटिव नहीं होता है तो यहां पर कुछ data मेरे पास यहां गलत आ चुक है आप देख सकते हैं और यह provident fund negative कैसे जा रहा है, तो कुछ entries गलत है मेरे पास, तो मुझे इन entries को सही करना है, तो मैं कैसे गलत entries को select करूँगा, तो सबसे simple सी चीज है, जहाँ पर आपको validation लगाना है, क्योंकि मेरा validation लगेगा सबसे पहले, मैं Excel को set करके दूगा कि कौन सा data allow करना है, तो मैंने वो सारा data select कर लिए, जहाँ पर मुझे validation provide कराना है, एक्सल में, तो data को select करने के बाद, बापिस से आप data validation पर जाएंगे, यहाँ पर data validation में जब आप जाएंगे, तो setting करें इसमें कुछ, setting बहुत ही simple है, किस तरह का data आप लाओ कर रहे है, decimal value, क्योंकि इसमें point आ रहा है, आप द data यहाँ पर चाहते हैं, अब Excel से आप कहें, कि please कोई data अगर इसमें गलत है, उनको please circle कर दें, तो जैसे आप यह click करेंगे, जो जो भी entries इसमें गलत थी, वो सारी entries आप यहाँ देख सकते हैं, वो mark हो गई है, बाद में तभी आपको यह entries हटानी हो, correct कर ली हो अपने अगर, तो correct करने के बाद आप यह entry हटाना चाहते हैं, तो clear कर सकते हैं, validation circle, like this way, अब मैं आपके पास आता हूँ, पूछने के लिए, data validation का यह format समझा गया, आप लोग को, please verify, chat window को यूज कर सकते हैं, ताकि मैं आपका message पर सकूँ, yes, okay sir, urban sir आपको, okay, got it, चलिए, अब हम बढ़ते हैं अपने next task के पास, तो अब हमारे पास अगला task है, highlighting the data, यानि formatting the data, इसको करने के काफे सारे rule होते हैं हमारे पास, तो 5 rule तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, highlight, cell rule, icon set, color scale, top bottom rule, data bar, एक एकर के देखेंगे, कैसे कैसे होते हैं यह, तो user defined the conditional formatting criteria can be created by using the new formula dialogue box as shown in the following figure, यह एक advanced level का task आगया, यानि यह बला, इसमें आप जब conditional formatting लगाते हैं, तो मैं conditional formatting कुछ predefined rules होते हैं, उनका use करके लगा सकते हैं, कुछ ऐसे data set होते हैं, जिनका कोई rule नहीं होता, तो हम खुद अपना rule बनाते हैं और उसके उपर conditional formatting apply करते हैं दोनों चीज़ों को देखेंगे, सबसे पहले हम देखते हैं normal conditional formatting उसका task, तो यहाँ पर मेरे पास फिर से एक data है, अब इस data के अंदर मेरे पास कुछ sales report है, अब मुझे क्या करना है, इस sales report में से उन data को highlight करना है, जिनकी जो sales हुई है, वो कितनी होनी चाहिए approximately greater than 8000, उनको म data set आपको highlight करना है, वो आप select कर लें सबसे पहले, तो मैं shortcut की use करूँ हूँ, data select करने के लिए, control shift, right arrow key and down arrow key, मेरा पूरा data से select हो जाएगा, data को select करने के बाद conditional formatting पर जाना है, conditional formatting पर जाने के बाद आप उन data को highlight करना चाहते है, जिनकी value greater than हो, greater than कितना चाहिए हमें, वो हम डा अब मैं formatting करना चाहता हूँ, उनका green color, यानि उसका background color dark होना चाहिए, light green होना चाहिए, और उसके अंदर जो font का color है, वो थोड़ा light green में आजए, dark green में आजए, तो आप यहाँ पर जाए, custom format पर जाए, थोड़ी दिर में एक window open हो जाएगी, custom format जैसी आप करेंगे, यह window open होन change करना है, तो font पर जाए, यहां से आप थोड़ा dark green ले सकते हैं, जो भी आप चाहिए, मैं dark green में yellow ले लेता हूँ, और इसको ok करते हैं, तो यह sample आप देख सकते हैं, वहाँ पर आ चुका है, तो जिनकी भी entries greater than 8000 है, वो data select हो चुका है, देख सकते हैं, अब माले जो मुझे data set में एक और apply करना है, जिनकी भी यहां पर values less than 5000 है, मुझे उसको red करना है, तो data आप पहले select करने पूरा, data को select करने के बाद फिर से conditional formatting, highlight the rule less than, तो less than value कितना होना चाहिए 5000, क्या करना है, मुझे उसको red करना है, background color red नहीं करना है, मुझे उसका font का color red करना है, तो custom format, background color red नह तो यह सिरफ उन data को यहां पर implement कर रहा है, जिसकी value 5000 से कम है, देख सकता है 5000 को इसने नहीं छेडा, 8000 को इसने नहीं छेडा, और उन data को reflect कर रहा है, जिनकी value 8000 से ज़्याद है, जिनकी कम है वो red हो जाते है, जिनकी ज़्याद है वो yellow हो जाते है, तो इस तरीके से हम conditional formatting data के पर highlight करने के लिए लगा सकते हैं, तो एक तो यह rule हुआ, अब एक दूसरा तरीका देखिएगा, इसके उपर मैंने conditional formatting लगा दिया है, अब मेरे को यह हटाना है, तो हटाने का तरीका simple है, आप पूरा data site से select करें, conditional formatting पर जाएं, यहाँ पर आपको मिलेगा clear rule, तो इसमें दो तरीके होता है, एक होता है selected data, जो data आपने select के है, सिरफ वही से हटाना है, तो यह वाला, ऊपर वाला, अगर इस sheet में कहीं पर भी कोई rule आपने लगा रखा है, तो वो पूरा ही हटाना है, तो entire sheet, तो मैं entire sheet कर देख, data मेरा हट गया, अब दूसरा गरूल, company के manager ने आपको ब देखना है, तो तीन लोग highlight, custom formatting आप आप नापसर कर सकते हैं, तो अब मैं वो नहीं कर रहा हूँ, मैं सीधा ok करता हूँ, तो predefined custom formatting आप देख सकते हैं, तो तीन top के बंदे highlight हो चुके है, ऐसी आपको bottom के तीन लोग चाहिए, top के तीन हो गया है, bottom के तीन आपको green करने है, त कुछ और देखते हैं, font का color मैं कर देता हूँ, something like complete red only, तो जो bottom के तीन लोग है, वो ये वाले लोग है, तो आपको यहाँ पर data देखने लगेगा, अब एक rule और देखते हैं जरा, इसको मैंने complete select किया, और rule जो भी लगाए है, वो मैं हटा देता हूँ, अब एक data set में खुद का create करता हूँ, देखता हूँ, इसमें पना हुआ है कि नहीं, यह data set मेरे पास यहाँ पर बना हुआ है, जरा इसको मैं समझाता हूँ कि यह कैसे यहाँ पर लगा, बना, everything, ताकि आप इसको असानी से समझ सके, यह data मैं copy करता हूँ, यहाँ पर side में ल data bar system बनाना है, यहाँ पर side में, टोटल marks 100 है, तो बार देख सकते हैं, पर बाकि इसके साफ से, इसका division दिखा रहा है मुझे, तो इस तरह के जो graph है, वो हम यहाँ पर कैसे बनाएंगे, ठीक है, तो करना कुछ नहीं है, आपको यह data select करना है, पूरा यह वाला, और data को select करके इसे, आप इसे copy करें, और यहाँ पर डालें, इतना डालने के बाद आप देखें, next क्या करना है, इस पर जो color लगा हुआ है, आप इसको हटा दें, तो better है, तो मैं इसको clear कर देता हूँ, clear format या clear, ऐसे like this way, तो कोई formatting अब इसकी पर नहीं है, अब आप इसको select करें, conditional formatting पर यह रहा data bar, कोई भी color format जो आपको अच्छा लगए, आप ले लीजे, मैं यह ले लेता हूँ, तो color format यहाँ पर आ गया है, अब आप कहेंगे sir, number लिखे हुए, number तो हटे है नहीं, तो चलो मैं बता देता हूँ, number हटाने के लिए, आप color formatting पर दुबारा जाए, या manage rule पर जा जाएंगे, सिरफ आपको बार-बार दिखाई देगा, तो यह इस तरीके से बन जाता है, अचा, अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसको color में कैसे highlight करते हैं, जैसे आप यहाँ देखिए, मेरा total paper 100 marks का था, यह बच्चो ने score gain किया है, ठीक है, तो जो भी score 100 के पास होगा, व bottom पर होगा, bottom score कितना है, इस list में 60 है, तो यह सबसे least score है, तो यह red आएगा, तो जो score सबसे टॉप में रहता है, जबसे ज़्यादा होता है, वो green आता है, और जो score सबसे कम होता है, वो Red आता है, और जो भी score इस इस कम वाले score के पास रहेगा, जितना नजदीक रहेगा, वो उतना red के पास आता जाएगा, और जो score 18 एन यान ज्यादा वाले score के पास रहेगा, वो green होता चला जाएगा, और जो बीच के score होते हैं, वो yellow हो जाते हैं, तो इस तरीके से एक average system होता है, confirmation का, तो यह उसको follow कर रह से, clear rule from the selected data set, सिरफ इसी वे से मैंने हटाया, अब आपको यह data set ऐसे select कर लेना है, और इसके बाद condition of formatting पर जाके color scale देना है, कोई भी color scale जो आपको ठीक लगे, चलो मैं यह वाला देता हूँ, तो मैंने color scale दिया, तो जैसे आप color scale देंगे, तो अब ठीक सकते है, score, तो यह मत color scaling भी दे सकते है, एक तरीका होता है, symbol का, यह देखे, symbol, जैसे share market का symbol होता है, जो उसका scale सबसे top में होता है, green signal उपर की तरफ जा रहा है, जो इसका कम होता है, वो नीचे की तरफ जा रहा है, average वाले neutral रहते है, तो यह data कैसे आ रहा है, इसको भी जड़ा देख लेते है, त तो मैं यह data number लेता हूँ पहले, copy किया, यह side में लगाती है, अब इस पर जो formatting है, वो मैं हटा देता हूँ पहले, अब मुझे इसको symbol में set करना है, पूरे data set को, select करा है इसको, conditional formatting पर गए, यहाँ पर आपने ले लिया icon set, जो भी icon set आपको अच्छा लगे, तो चलो green signal, red signal, yellow signal यह ले लेते हैं, जंडे वाला flag वाला system, okay किया, आप देख सकते हैं, green जंडा मतलब यह top पे जा रहे हैं, यह आगे हैं, red वाले यह नीचे चल रहे हैं, bottom पे, race में पिछे हैं, और यह average है, तो इस तरीके से हम इन systems को use करते हैं, अपनी sheets को, अपने dashboard को बनाने के लिए नहीं हो रहा होगा, अब मेरा सवाल है आप से, ऐसा क्यों, यह नहीं हुआ, ऐसा क्यों, अब देखते हैं, आप में से कोई इसका reply देख पाता है, anybody, वो हुआ reflect, यह नहीं हुआ, ऐसा क्यों, please reply, कोई तो answer दीजे, हाँ या ना, पता है तो ठीक है, नहीं पता तो भी, but answer ज question देखे, क्या था, यह अब मेरे पास एक data set है, मैंने same, इसी की तरह है, यह data set यहां बनाया, आप लोग के सामने, मैंने कोई changes नहीं करा, same to same वही चीज़ मैंने यहां पर बनाया, यहां पर यह data set का आप बार देख रहे हैं, symbol देख रहे हैं, यह reflect होता है, इस data के ऊपर, मा यह भी same मैंने ऐसी बनाया था, अब मैं पावन की यहां पर भी value change करके देखता हूँ, तो क्या होता है, देखे, मैंने 45 ली का, बट यह reflect नहीं हुआ, मैंने पावन का score 100 कर दिया, फिर भी reflect नहीं हुआ, ऐसा क्यों, that is my question, तो कैसे बनाएंगे, चलो बताइए, अबर बनान सब्सक्राइब करते हैं, यह और देखे, अब यहां तो हो रहा है, तो कर दो रखा हैं तो कोई formula ने लगा हुआ है, अगर आप देखेंगे, तो इस cell पे कोई formula ने लगा हुआ है, हाँ, अब कैसे करां, कोई भी idea अपना रख सकते हैं, idea करना नहीं है, आइडिया देना है, आइए देने से भी हम काफी यागे चाले आते हैं या दिस वन so you are saying that I have to give the reference of this cell i5 so you are telling me that I have to return I have to write at here i5 is equal to i5 is equal to i5 like taking the reference of this cell okay so if I am reflecting this value it will work very nice so now what will be the next step just copy it and paste okay just copy this and paste it it will work so if I reflect the value at here it will be reflect if I changes the value it will reflect so it will taking the reference of this cell if I do something at here it will just changing the value that is the right answer is it okay to all of you is it okay to all of you sir conditional formatting पे काम कर रहा है तो मैं इसमें इतना बार चाहता हूं जितनी वैल्यू यहां पर है तो हमें यहां पर conditional formatting नहीं वो तो लग गया बारिंग सिस्टम से हमें यहां पर इस cell को इस वाले से connect करना था वो रह गया था हमारे तो इस cell को इस cell से connect करने के लिए हमने इसका रेफरेंस इसमें ढाल दिया तो इस वाले सेल का reference के था I5 वो value हमने यहां डाल दी तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमाने जो भी value रहे यहां कैसे आएगा, यह तो reference के तहता हैंगी न, 87 वाली value यहां पर अगर मैं लाना चाहता हूँ, तो reference से उठा सकता हूँ मैं इसको, conditional formatting क्या होती है, conditional formatting होती है, जो data यहां पर है, उसके उपर मैंने एक formatting करी है, depend upon some condition, जैसे data set यहां पर है, मैं इसके उपर कोई format करना चाहता ह कि condition किसी नहीं बोली कि अगर इसकी value 8 से कम है, तो red हो जाए, अगर इसकी value 8 से जादा है, तो green हो जाए, वो formatting में आता है, depend upon condition, that is called conditional formatting, but right now actually what we want, we want to display this bar, depending upon this value, so I will have to make the reference, I will have to connect both of these cells, तो मुझे इस cell को इस cell से correct करना है बस, उसके लिए आपने reference दे देना है इसमें बस, अब प्रेफरेंस देने से क्या होगा, जो भी value आपने यहाँ डाली, वो value यहाँ पर आ जाएगी, और actually यहाँ पर वो value है, यह जो value यहाँ देख रही है, वो value यहाँ पर है, हमने उनको invisible किया हुआ है, याद है आपको हमने किया था, invisible देखे, अगर मैं इसको added data sheet में जाकी करता हूँ, show bar only को हटा दूँ अगर, तो वो value आपको दिखेंगी, दिख रही है ना value, अगर मैं यहाँ पर कोई value change करता हूँ, तो वो value सामने आ जाती है, और इसके base पर conditional formatting लगी हुए इसमें, कि जो value इस cell के अंदर है, उसके हिसाब से data bar fill कर आए, तो अगर मैं इसका reference यहाँ स तो कोई मतलब ही नहीं है, इसको देखें, तो यहाँ पर conditional formatting नहीं connect करना था वसमें इस cell को, तो connect करने के लिए हमने इस वाली value code, हाँ, यह अलग में आ गया थोड़ा सा, ठीक है, तो यह दूसरी चीज में यह reference plus conditional formatting दोने में चला गया, I think इतना के लिए रोगया हुगा आप आपको cell referencing बता हुगा, फिल rule के पास हम आएंगे, तो थोड़ा इसमें देखते हैं अदी आगे क्या चलता है, अब आता है arranging data in a tabular format, किसी भी data को tabular format में कैसे लेकर चलते हैं, चलो देखते हैं इसको भी task को, मैं देखता हूँ को data मेरे पास हो, जिससे मैं उसको tabular format में ले जालता हूँ, अब इसका column goal हम थोड़ा set कर लेते हैं, एक का height अगर आप set करेंगे, तो सबका अपने आप हो जाएगा, इसका भी हम column set कर लेते हैं, nice, ओके, ये मेरे पास एक data है, अब इस data को मुझे table में convert करना है, ठीक है, tabular format manage करना है, बहुत ही simple होता है, data में कहीं पर भ दवाए, T4 Tiger, तो table बनाने का option हो जाएगा, अगर table में column आपके पास पहले से मुझूद है, आप इसको check कर दें, ये देखिए, इसको check कर दें, बताएं अपने data set को, Excel को कि हमारे पास header मुझूद है, ok करें, table में header लग गया, table बन गया, अब table में ये filter button है, हटाने का तरीका slicer का use करूँगा, last name को उठाँगा, और अलग कर दूगा, ये देखिए, अलग हो गया data, मुझे इसका gender अलग चाहिए, बहुत ही simple है, वही तरीका, design पे जाएंगे, table tool के और slicer पे काम करेंगे, और इसका gender अलग कर देंगे, तो बड़ी असानी से आप उसके column set निकाल सकते अलग अलग, फिर इस column set को निकालने के बाद आप इसको decorate कर सकते हैं, जो data आपको इस table में चाहिए, वो मिलेगा, माल लिजे मुझे boss का data चाहिए, click करा boss का data आगया, मुझे सिरफ ये सारा data चाहिए, फिर से filter अटाया मैंने हैं से सारा data आगया, मुझे सिरफ female का data चाहिए, टोटल filtering नहीं हो रही है, उपर जाना ही नहीं है आपको, तो table में data लगाने से ये हमें फायदा मिल जाता है, अगर table ना हो तो ये फायदा हमें मिलेगा नहीं, फिर हमें यहां जा जाके filter लगाना पड़ेगा, तो मैंने ये जो columns ती इसको अलगी कर लिया, और ये सारे filter में लगा सकता हूँ, तो female मेरे पास ये है, फैरलल जाम का जो व्यक्ति है, वो female नहीं है, male select करें, तो male का data मेरे पास आगया, ये दोनों लोग male नहीं है, ऐसे मैं address के हिसाब से भी ले सकता हूँ, वगेरा वगेरा, अब ये filter बटन नहीं चीए, select करा, delete मारा, select करा, delete मारा, नहीं हो रहा है, तो एक काम करें, इसको select करें, इसको normal करें पहले table को, ठीक है, फिर दुबारा table बनाए, फिर reflect कर जाएगा, क्योंकि मैंने predefined table उठाया है, तो इसके उपर कुछ conditional पहले से लगी हूँ थी formatting, जो इसको reflect नहीं हो रही है, तो मुझे इसकी formatting को पूरा हटाना पड़ेगा, destroy करना पड़ेगा, या manually आपको data लिखना पड़ेगा, अभी मैं आपको यह data normal करना बताता हूँ, कि data को normal कैसे करें, यह table में data है, मुझे normal करना है, कैसे करेंगे, table पर select करें, आपको पहले तो यह चेक करना आना चाहिए, यह data normal है कि table में है, चेक करने का तरीक data बोलेंगे, अच्छा, अब मैं थोड़ा सा data select करता हूँ, कहीं से, copy गया, किसी sheet में paste मारता हूँ, यह आपके, अब आप धियान से देखें, यह data table में नहीं है, यह table नहीं खुला, तो यह normal text data है, यह table नहीं है, चीक है, इसको इपर जो formatting है, वो हटाना चाहता हूँ, तो normally आप ऐसे formatting हटा सकते हैं, यह देखें, एक normal data है, table है ही नहीं, किसी भी angle से table नहीं है, अभी मैं इसको table में अगर convert करता हूँ, तो जो तरीका मैंने आपको बताया था, उसी तरीका का use करके आप इसको table में convert कर सकते हैं, चलो table में convert करते हैं, फुरा select किया, ctrl T दबाया, table में बना हुआ table किसी का लाया था, देखें, design change हो रहा है, कोई भी design आप दे सकते हैं, like this way, अगर आप इसे normal करना चाहते हैं, तो वो देखें, टाटा normal कैसे होता है, यह table में data है, table tool आ रहा है, normal करने के लिए का करना है, इसके design में जाना है, यहां मिलेगा convert to range, okay कर देना, यह normal ह अब यह table नहीं है, मैं इसका part नहीं निकाल सकता, gender अलग नहीं कर सकता, इसका address अलग नहीं कर सकता, मैं इसको अलग-अलग design नहीं दे सकता, क्योंकि टूल नहीं खुल रहा, अब इसको design देने के लिए मेरे को table select करना पड़ेगा, manually खुद अपने आप देना पड़ेगा, इसे font पर जाके background color change करना है, font का color change करना है, मतलब खुद इसे करना पड़ेगा यह सारा, अगर आप बने हुए predefined design चाहते हैं, तो simple तरीका, आप इसको table में convert करें, then आप प्री-defined design है, उनका इस्तमाल करें, ठीक है, तो यह table में data को लाने का तरीका होता है, I think मैं उम्मीद क Is it clear to all of you, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले topic पर, किसी को doubt होता है, तो session के दुरान भी आप बोल सकते हैं, तो आप यहाँ पर देखेंगे, हमने यह पहला chapter complete कर लिया है, so I have completed this one, बट अभी हमारा day 1 का काम खतम नहीं हुआ है, अभी इसको थुड़ा ओर continue करेंगे, क्योंक करते हैं, referencing जब तक आप नहीं सीखेंगे, वो new rule नहीं सीख सकते हैं, जो हम conditional formatting में लगाते हैं, तो चले मैं आपको referencing के बारे में बताता हूँ, यहाँ पर आता है हमारे पास cell referencing, जैसा आप यहाँ देख सकते है, reference means address of the cell, हम एक cell का भी address ले सकते हैं, हम multiple cell का address भी ले सकते हैं जिसको बोलता है range, reference to the other workbook are known as link, अब भर हम किसी cell के उपर को reference देते हैं, किसी दूसरी workbook का, यानि किसी external sheet का, external workbook का, या किसी external document का, उसको कहते हैं link, जो कि हम hyperlink के नाम से जानते हैं, hyperlink, यह basic Excel में हम लोग सभी जानते हैं, इसको बनाने का shortcut तरीका होता है, control key, चलो मैं आप देख सकते हैं, यह desktop है, desktop में एक file पड़ा हुआ है, book.xlsm, और काफी सारी file है, आदेखी policy वगरा यह file है, अब किसी भी file को मैं link करना चाहता हूँ, Excel के किसी sheet के साथ, चलो यह sheet में खोल लेता हूँ, और यहाँ पर link देता हूँ, click here, और यहाँ पर link करना चाहता हूँ आप किसी एक file को, जो desktop पर पड़ा हुआ है, shortcut की दबाया, control and then key, key for kite, आपके सामने एक book आ जाएगी, cell को select करके मैंने ये shortcut की दबाया, अब आप यहाँ से desktop पर जाए, यानि जो भी location है, जहाँ से भी आप किसी file को select करके link करना चाहते हैं, वो location आपको पता होने चीए, तो म मेरा location desktop था, तो मैं desktop के पास गया, और यहाँ पर एक file पड़ा हुआ है, मैं उसको खोल देता हूँ, that is netis.text, अब मैं इसको ok करूँगा, ok करके link बन जाएगा, अब इस link को click करने का तरीका, mouse ले जाकर click करें, वो file open हो जाएगा, तो कोई भी file ऐसे open हो जाती है, तो आप इस इसको जो बनाते हैं, यह कहलाता है, external link, यानि link कहलाता है, referencing एक अलग चीज होती है, वो देखे क्या होती है, referencing चार तरह का होता है, एक होता है relative, absolute, mixed और 3D reference, चलिए एक ही करके न को बढ़ते हैं, सबसे पहले मैं आपको relative reference बताता हूँ, यहाँ पर मैं एक Excel की sheet लेता हूँ इस sheet है, अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ marks, और यहाँ पर कुछ bonus number, तो मैंने marks डालें, सबसे पहले मैं आपको relative reference की परिवाशा बताता हूँ, relative reference का मतलब होता है, in the relative referencing, when the position of the cell that containing the formula changes, the references also changes, बहुती simple है इसका मतलब, मैं करूँ आ practically, फिर उस मतलब को आपको explain कर दुआ, देखिए, मुझे इन दोनों cell को add करने, यानि 65 और bonus marks, add करने, तो मैंने 65 का reference लिया, नाम देख सकते हैं क्या आगया, C5, अब मैंने 4 नमर वाले cell का reference लिया, नाम आगया, D5, enter किया, काम ह अब मैंने cell को copy किया, और इस cell को copy करके नीथी paste कर दिया, तो अभी जो मैं अभी फिलाल में कहां पर हूँ, E5 में हो, और मैंने इसको कहां पर paste किया, E6 में, तो मैंने अपनी एक row change करी है, यानि row में increment हुआ है, तो क्या होगा, reference भी increment हो जाएगा, देखिए reference increment हो गया, आप reference ले रखा था, वो ले रखा था, C5 और D5 का, तो इसने जो reference ले रखा था, वो इन दो cell का ले रखा था, तो इसका जो reference था, वो भी एक row आगे बढ़ जाएगा, और जो reference आगे बढ़ेगा, तो इस वाले cell का, इस ही चीज़ को महां पर define किया गया, देखिए, इन relative referencing, when the position of the cell that containing the formula changes, references also changes, वही काम यहां पर हो रहा है, जिस cell में आपने formula लगाया है, अगर आप इसका reference change करते हैं, तो जो reference आपने इस पे लगाया था, उसका भी reference change हो जाएगा, तो आपने ये formula इन दो cell पे लगाया था, अगर आपने इस formula की position एक row आगे बढ़ाई, तो reference reference भी एक row आगे बढ़ गया, अगर अभी भी समझ में नहीं आए, तो फिर से explain करता हूँ, अगर मैं इसको copy करूँ, यहां से देखना, अगर मैं इसको copy करूँ, और copy करके यहां पर paste करूँ, तो कितनी row आगे बढ़ा मैं, दो row आगे बढ़ा, तो अभी ये इन पे लगा copy और यह paste, I think समझ में आ रहा हूगा, यह इस पर लग क्या, तो इसे हम बोलते है relative reference, चलिए अब मैं आपको absolute reference के बारे में बताता हूँ, this is our second part, absolute reference देखे क्या होता है, in absolute reference, the position of the cell containing the formula does not change, even if you move or copy the formula to the another location, इसका मतलब होता है, कि अगर आप किसी cell में किसी भी तरह का कोई formula लगाते हो reference लेकर, अगर आपने वो reference absolute करके लिया हुआ है, तो reference नहीं बदलेगा, भले आप formula की position बदल देजे, चलो मैं आपको करके दिखाता हूँ, मान लीजे, मैंने ये वाला cell लिया, और इसको relative की बजाए मैं absolute कर देता हूँ, absolute का मतलब होता है, row और column जो आपको यहा जैसी आप F4 function दबाएंगे, ये दोनों जो row आपको दिख रही है, ये lock हो जाएंगे, lock हो चुकी है, got it, अब मैं इस वाले cell का reference लेता हूँ, और इसको भी कर देता हूँ, lock, तो ये भी lock हो गया, अब मैं enter करता हूँ, अब अगर मैं इसकी position को बदलूँगा, तो reference नहीं ब reference नहीं बदला, इसको हम कहते है, absolute reference, इसका हम कहां पर utilization कर सकते हैं, चलो मैं आपको बताता हूँ, मान लिजे, इस बार data मेरे पास कुछ ऐसा है, किसी manager ने हमें बोला कि भाई, ये बच्चों के marks है, और ये bonus है, उपर लिख दिया उन्होंने bonus, और सभी बच्चों को एक ही bonus क्यों आ रहा है, इसका reference है, ये cell, अगर मैं यहां पर जाँगा, तो एक एक रोड नीचे बढ़ा हो भी देखिए, तो ये खाली value उठा रहा है, अगर मैं और नीचे जाता हूँ, तो और नीचे वाली value उठा रहा है, तो ये reference भी बदल रहा है, तो मैं क्या चाहता हूँ, ये तो change होता रहे, बड़ ये change ना हो, तो इसको lock करना बड़ेगा, formula मेरा कुछ ऐसा बनेगा, देखिए, equal to करना है, ये वाला cell आपको select करना है, plus करना है, ये वाला cell select करना है, बड़ लॉक कर दीजेगा इसको, ये हमने lock कर दिया, हो गया हमारा काम, अब इसको आप copy करें और यहां तक ले जाए, simple, हो गया ना काम देखिए, ये simple, ठीक है, इसको देखिए, चारवाला cell नहीं बड़ रहे, वो लॉक हो गया है, तो इससे में ये फायदा हो जाता है, अब मैं आता हूं आपकी screen पर, verify करने के लिए, is it clear, relative and absolute reference is clear, here, yes, yes, you have to just press the F4 or you can manually type the dollar sign, before the row or before the column, so it will just lock that cell, so that the reference will never change, if you change the cell value that contain the formula, then your reference will never change at any cost, okay, okay, चलिए, अब हम बढ़ते हैं, इसमें थर्ड टाइप पर, लिए थर्ड टाइप of reference, that is known as a mixed reference, तो mixed reference में क्या होता है, इसके अंदर हम एक को lock करते हैं, एक को unlock रहने देते हैं, यानि इसमें absolute relative दोनों चलते हैं, यानि मैंने row को lock कर दिया, column को नहीं करा, या फिर मैंने column को lock कर दिया, row को lock नहीं करा, that is known as a mixed reference, यह सबसे ज़्यादा use होता है, यह अंदर के दा, सबसे ज़्यादा use होने वाला जो type होता है, वो था mixed reference, चले इसका भी एक example लेते हैं, तो मैं अपने screen पर आता हूँ वापिस, और यहां पर एक example लेकर दिखाता हूँ, इसको मैं delete ही माल देता हूँ पूरा, यह dataset मेरे पास है, कुछ data मैं copy करता हूँ, copy and paste, ठीक है, यह row का size फिर भी गड़ गया, row का size मुझे थोड़ा tip कर लें देते हैं, मुझे लगता है, इसका macro बनाती रखना पड़ेगा मुझे, इसका column size थोड़ा change कर देते हैं, got it, good, अचा आप देखे, माली जी मैं यहाँ पर एक reference उठाता हूँ, जहां से देखना, मैंने reference उठा है, name of the applicant, अब reference उठा ला है, किसी ने बोला, मेरे boss ने बोला कि heading सारा same लेलो, data हम बदल के लिखेंगे, अब heading मुझे सारा same लेना था, जो ऊपर लिखा हो गया, और boss ने मुझे यही बोला, बस देखो, ऊपर वाला जो data set है, उसमें जो heading है, वो सारा heading लेलो आप, तो हमारे दिमाग में क्या है, मैंने इसका reference उठा के डाल गया, तो जो यहाँ होगा, वो यहाँ आजाएगा, इससे गड़बड हो गया, किसी बंदे ने cell को copy कर लिया और यहाँ पर डाल दिया, तो क्या होगा, वो इसका data copy करके लेने लगएगा, देखो नीचे की तरह, लेना है न, इसको copy करके और नीचे लाओगे तो वो इसका data लेने लगएगा, देखो, यह गलत हो गया, data आना है नीचे यह से, यह गलत हो मिरको data यहाँ चाहिए ही ने, मैं चाहता हूँ कि सिरफ इसकी row, यानि इसकी column तो copy हो, फर row copy ना हो, तो देखिए, अब मैं क्या logic लगाँगा, देखिए तरह देहां से, मैं इसको delete मारूँआ, यहाँ पर reference लोगा, cell को उठाँगा, मैं चलो इसको थोड़ा जूम कर लेता ह चलो, पूरी तरह से गदम हो गया, अब यहाँ देखिए, मैं reference लेरा हूँ इस cell का, देखना, मैंने cell का reference लिया हूँ, इस cell का reference लोगो तो मैं क्या चाहता हूँ, कि row lock हो जाए, यानि row copy ना हो, तो row को lock कर दूँआ, यह देखिए, dollar लगा दिया, मैंने इसके साथ ऐसे, ठी है, एंटर किया हूँ, मेरा काम बन गया, अब इसको मैं अगर इस side stretch करता हूँ, reference को change करता हूँ, यह देखिए, column मेरे विल्कुल perfect आ गया है, ठीक है, लेकिन, अगर मैं इसको नीचे की तरफ stretch करूँ, और data कभी भी नहीं आएगा, उपर से, कभी नहीं आएगा, क्योंकि तो मैंने lock कर दिया, तो data का आया ही नहीं मेरे पास, तो यह चीज, यह थोड़ा में ध्यान रखना है, कि किस तरीके से हमने इसको lock करना है, किस तरीके से lock नहीं करना है, ठीक है, अब थोड़ा इसको reverse करके दिखाता हूँ, उल्टा करके दिखाता हूँ, जैसे की, मुझे इस बार यह data नीचे की तरफ को लाना है ऐसे, लेकिन column नहीं आना चाहिए, ठीक है, यह नहीं, मिलको row को free करना है, column को lock करना है, ठीक है, तो मैंने फिर से sell लिया, इसको pick किया, और मैंने इस बार क्या करा, column को lock करना है, यहां से देखना, मतलब को समझी है, चीजे अपने आप आने लगेंगे, ठीक है, concept समझा है, यह बस, coding अपने आप आता है, programming अपने आप होती है, concept समझे, मैंने column को lock किया, अब क्या होता है, इसको, column को lock किया, तो column से कुछ नहीं होगा, और मैं कितना ही बढ़ानू इसको, यह हमेशे name of applicant ही रहेगा, यह बदला ही नहीं, ले आप ही सारे जो rules आपके बनेंगे, वो इसी whisper बनेंगे, चली मैं आपको अब rule बना के भी दिखाता हूँ, एक rule बनाते हैं, चली है, तो rule क्या बनाएं, जरा हम देख लेते हैं, किस चीच का rule आप बनाना चाहते हैं, तो मेरे को एक data चाहिए होगा, को धंका सा, चली इसी प the column number is employ id, employ id डाल देते हैं, 1, 2, 1, 2, 4, 6, 8, 3, ठीक है, यह मैंने id डाल दिया, अभी same format में यहाँ पर लगा देता हूँ, अब आपको देख रहा होगा, कि मेरे पास एक table है, और इस table में मेरे पास कुछ records है, अब मुझे क्या करना है, इन सभी record को check करना है, conditional formatting की base पर check करना है, मैं आप लोग को देता हूँ पहले आप लोग बताएं कैसे होगा, क्या आप नॉर्मल तरीके से कर सकते हैं कि नहीं कर जो record no.4 है, वो data highlight करना है, यानि वो record highlight हो जाना है, तो ये काम आप कैसे करेंगे, अगर मैं employee की ID हाँ बदलकर one कर देता हूँ, तो ये data highlight हो जाना चाहिए, यानि इसका background color यह नहीं हो जाए, अपने आप, automatic, then how to make it possible, ये, प्लीज, आपने से कोई भी, anybody should try, if yes, please message, if no, then again please message, so that I can understand and I can move to my next topic or I can explain it, anybody can do this, if I am entering any employee ID, let us suppose if it is 8, then it will highlight the data, if there are two employee ID is 8, then it will highlight the data, both the record, that containing the employee ID is 8, so that is my task, yeah, how to make it possible, yeah, please tell me, if I select this, then it will be unselected, if I select this, it will be unselected, so first I have to select the data, got it, then I will have to go to the condition of formatting, then new rule, which, which formula we have to apply, which format, second one, okay, then, there is this one, what criteria we have to apply, between, yeah, tell me, between, tell me the number, you want to replace this, you want to replace this with equal to, and 8, if I get it 8, it's like this way, okay, then format, give the background color yellow, okay, but it select only this data, I want to select complete record, I required the selection of complete record, and it is not depend upon this cell, if I change the value at here, it will not reflect, it has already selected, so if I am making it here too, then it will be unselected, it will be unformatted, I required this will become unformatted, but right now it is again highlighted, so it is not connected with this cell, if I am making it here 1, so there will be no reflection, so I think, are you getting my point, actually what I required, okay, so how to make it possible, so first of all, I am removing the formatting, now watch it carefully, how to use the new rule formula in conditional formatting, so let us suppose anybody enter at here any value, and I want to select that record from this data set, so how to use this conditional formatting, first of all, select the data where you want to apply the formatting, so this is the area where I want to require the formatting, so I am selecting it first, then go to the conditional formatting, click on the new rule, so when you click on the new rule, you are seeing at the bottom side, at least use a formula to determine which cells you required a format, so I will have to apply at here, my own formatting, my own referencing, so how to make it possible, so just put the pointer, click on ok, is equal to symbol, then select the reference of this cell, okay, but before selecting this reference, I am selecting this cell, just watch it carefully and listen carefully, it is very important point, I am selecting this cell, so when I select this cell, actually you can see both the rows and the columns are locked, you can see both the rows and the columns are locked right now, so actually what I require, I want to search this record with this value, am I correct or wrong, I want to search this value with this value, so I have to make it comparison, if this value is equal to this one, okay, then I will have to give the formatting, so which type of formatting I want to give, I want to give the yellow color, so after that I am click on ok, so it will give the yellow color, but don't press ok, don't press ok, don't press ok, now understand it, now understand it, now see what is happening, now understand it, now understand it, this is F3, F3 means this cell, so this cell will compare it, I3 will compare it, I3 will compare it, this value will compare it, then what will happen, then what will happen, this value will compare it, I will have data full select, so I want to select it, the next slide should be 8 and 6, the next compare it is 8 and 6, the next compare it is 4 and 6, then 6 and 6, this will match it, the same as it will match it, the same as it will match it, which data will select it will be yellow, okay, so this will do it, it will not go, because it will lock it, so I will unlock it, so that I will unlock it, 8 compare, 8 compare, 8 compare, 4 compare, 4 compare, 6 compare, so you need to unlock it, so I have said, mixed formatting will be very useful, you will understand it, concept to keep it in mind, sit in mind, you will understand it, you will understand it, then you will finish the job, this is the study, this is the study, so I have to do it, I will understand it, now I will do it, okay, see what happens, superb, okay, I will check it, one, one, superb, check it, 8, now, very easy, simple, what do you need to understand, how do you learn about it, this is the study, here, here you go, and you search it, एक एकर के वैल्यू यहां से कंपेर होरी है ये वैल्यू नहीं बदल रहे है क्योंकि मैंने इसको लॉक कर दिया था था चुंप再 ये सरफ यहां कॉंपैर कर रहे है इश को इस से कंपर राए ये बाल Сам है qué झाल कपर इस ए आ इस एड़ हो ए इस एपर इस एड आप व zaten इसंद स अबार engineer इस ए judgment someone a वे चंब फोवन शॉपन ए खा आपनिंग राइट नाओ एक्चुली सो यह तरीका है हाइलाइट करने का मैं आपके स्क्रीन पर आ रहा हूं और पूछना चाहूंगा की इस इट कंफरमेशन ऑगे नाइस चली अब यह तो बात हो गई इसकी अब जरा कॉलम पर बात आ जाती है कॉलम पर कैसे करेंगा हम चलो अब एक लिस्ट बनाता हूं फॉर्मेटिंग की तो यह पूरे कॉलम मुझे यहां पर चाहिए एक हैल के अंदर पूरे कॉलम तो कैसे आते हैं डाटा पर जाओ डाटा वैलिडेशन पर जाओ अलाओ करो एक लिस्ट सोर्स देदो इसको इस लिस्ट पाईरा ओके करो इसमें आप में से देखता हैं कौन बदा पाता है जैसे मैंने सेलेक्ट किया फोन नंबर तो फोन नंबर हालाइट हो जाए हाव मने फूरे प्लीस ट्राइज रॉर करें बने ना बने बाद की बात है कोई करना चाहे का ट्राएट यह मैं कोई यह थिस्ट दाटासेट अच्छली व है भालाइट को यह थिए उन्बर राएट अपन यह थी टॉर प्ली पी इसपले इस अर पर एवे च्राइट नंबर यह थिस्ट आपन आपन यह थिस्ट यह था इस्ट ओर रॉन पास्त्राइट कि वह थ प्लीप टूंचलीड घ। Go to the data, then go to data validation, then add here, you have to allow the list, then select the source, so my list will become from this data, then click on OK, it will create the list, so you can see the list is coming. OK, so now please tell me anybody can do this task, how to make it possible, if I select any column, it will be highlighted, OK, OK, please tell me, OK, custom formatting, OK, OK, conditional formatting, like, yeah, then new rule, new rule, yeah, determine this relative format, yeah, last one, yes, dollar i, dollar i, dollar 2, OK, equal to, A, dollar 2, like this way, very nice, yes, yes, very good, sabash, very good, OK, so here actually, what you are doing, you are actually locking the row, but you are not locking the column, because you want to compare this column with this one, then next column with this one, and so on, you are correct, you are correct, well cool, right, OK, then complete, very easy, so if I select any other column, it will be highlighted, if I select date of birth, it will be highlighted, so it is very easy, if you do like this way, your task will become awesome, OK, so this is the conditional formatting new rule, rule, OK, so I assume it is completed, so now go to the next part of my data sheet, so this is the 3D reference, this referencing methodology referred to the same cell, or the same range of the cell in the multiple worksheet, which you will have, even if one time you will have, your data that you have to use there, then you will have conditional 3D reference, so I will tell you how to make these 2 sheets, sheet 2, I will add a number, something like this, now I will make these number for sheet 3 as it wants, reference to me, general way, then there is number for sheet 3, how to make it possible, so you will send the kind of sheet 3, which you need to fit in each sheet, which you will need to process what you need, then you can have a simple sheet, which you can send it to you, equal to करें, sheet पर click करें, sheet2 पर, जैसे आप sheet2 पर click करेंगे, देखिए उसका नाम यहां जाएगा, sheet2 exclamation, अब जो भी cell आपको शीट का चाहिए, उसको click करें, उसका reference यहां पर आजाएगा, अब आप enter करदें, वो reference में पहुंच जाएगा, 345 यहां आ चुका है, इसी को होलते हैं 3D reference, जब भी आपको किसी दूसरी sheet से data, किसी तीसरी sheet पे, चौती sheet पे चाहिए, तो आपको यह format उसकरना पड़ता है, sheet का नाम देकर exclamation, यही काम आप manually भी कर सकते हैं, देखें मैं manually करके दिखाता हूँ, मेरा sheet का नाम था sheet 2, और उसके यहां पर 8 लिखा, तो यहां पर भी आपको 8 दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने इसको sheet 2 के cell A1 से connect कर रखा है, तो इसको बोलते हैं 3D reference, जब आप multiple sheet से referencing लेते हो, same sheet से referencing लेते हो, तो आपका relative, absolute और mixed के अंदर आ जाता है, लेकिन जब आप दूसरी sheet से लेते हो, तो आपक चारो reference के लिए रहो गए है, relative, absolute, mixed और 3D reference, very good, तो मैं उमीद करता हूँ कि आज एक दिन का session attend करने से आपने कुछ सीखा होगा, यानि काफी कुछ upgradation आई होगी हमारे अंदर, कि हम लोग अपने आपको कितना बहतर बना सकते हैं, किसी भी training को लेकर, तो एक दिन का content हमने कर करा हूँ है, तो day two का session थोड़ आसा हम collapse करके यहां पर ले आते हैं, तो define name मैं अभी complete कर देता हूँ, उसके बाद day two के session में क्या क्या आएगा, वो आपको next Sunday को बता लगेगा, next Sunday की timing मैं आपको group में डाल दूँगा, क्योंकि हम तीन ही लोग है, तो timing अगर एक दो घंटा उ मुझे नहीं लगता की problem हमारे साथ होने वाला है, क्योंकि next Sunday से मैं VBA का अभी branch स्टार्ट करने वाला हूँ, तो अभी मैं define name बता देता हूँ, define name बहुत ही असान चीज होती है, मैं एक बार देख लीजे हैं, define name का इस्तवाल के जाता है किसी भी cell पर जाने के लिए, किसी भ starting name आ रहा है, बट बाकी का नाम नहीं है, तो मुझे याद रखना पड़ेगा, या range को उठाना पड़ेगा, तो मैं इसको क्यों नाम दे दूँ, इस पूरे data set को नाम दे दू, अगर मैं देखूँ तो यह क्या है, C8 से लिए C13 तक का data है, तो मैं इसको नाम देना चाहता ह तो cell का नाम होता है, जैसे something like, मैं कुछ लिखता हूँ, तो cell पे चला जाता हूँ, तो cell का नाम होता है, जैसे मैंने M1 लिखा, तो मुझे मेरे वाले cell का नाम पता है, क्या नाम था उसका Q1, कभी भी मुझे उस set पे जाना है, तो देखो, चले गए, simple है, that is a way, अब मैं इस को नाम देखे, तो मेरे पास दो range है, कभी मुझे उन दोनों data को add करना है, multiply करना है, तो असान है मेरा काम, मैं सम लिखूंगा, यहां पर लिखूंगा Q1, वो अपना आप देखो data select कर लिया उसने, दूसरा मुझे quarter 2 का data चाहिए था, तो quarter 2 लिखा, उसने वो भी highlight कर लिए, यहां पर range कर रखे हैं, किसी और बंदे ने उस sheet में कौन-कौन से नाम दे रखे हैं, किसी cell को, तो कभी बड़ा data set होता है, तो हम cell के नाम रख देते हैं, तो वो सारे नाम आप यहां पर name manager में जाके देख सकते हो, कभी भी आप edit करना चाहते हैं, उनको edit कर सकते हो, देखे What it? अचा, एक चीज और मैं आप लोग से पूशेना चाहूँगा, मैं जानना चाहूँगा कि आप में से कितने लोग इसका answer दे सकते हैं, तो question मेरा यह बहुत है simple है, question बता देता हूँ, क्या है, okay, यहां पर मैं कुछ numbers की entry कर रहा हूँ, that is a sales report, actually, मैं यहां पर कुछ sales reports की entry करूँगा, और जो भी मैं sales के number यहां पर डालूँगा, something like, उसका जो add होगा, sum होगा, क्योंकि मुझे entry करने है 100-200 लोगों की, तो उसकी entry है sum की, वो यहां पर आ रही है, okay, तो मैंने यहां पर sum formula लगा दिया, और यह cell मैंने पूरे select कर लिए, simply इस answer देखते हैं, कितने ल अब मैं अगली entry करता है, चेक करना चाहता हूँ, किसने sum हो गया, कैसे check करेंगे, how to check it, please reply, anybody, please reply, how to check it, what is the total, अब देखें, go to bottom, अब मैंने का ऐसे go to bottom जाना पड़ीगा, अभी तो यह 47 था, अगर यह row का number, let us suppose, मान कर चलिए, होता, 5,322, तो ऐसे go to bottom, हम कैसे करते हैं, are you getting my value? हाँ, बताईए, मैं जैसे यहाँ पर कोई value डाल रहा हूँ, तो मुझे कैसे बता चलेगा, इन सब पर total कितना है, मुझे direct देखना है, मुझे total देखना है, कितना बन गया, तो मुझे तो scroll करके नीचे जाना ही पड़ेगा, कोई दूसरा रास्ता है, तो वो मैं जानना चाह देखनाचरब हुआ, तो मुझे ट हां कितना है, ।ो मुझे तो bottom side this one then click on okay then what will become let us suppose if I am making entry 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 and III I am just going on to the road number 12 then what will happen my record will not visible then I have to again scroll up ellis scroll down more than scroll up can nobody it is not a right way then any any suggestion any idea this problem should give us this problem if you have this problem if you have this problem you want to see which output you have made a dashboard and you have a big data set working on it and the answer is below it so many times when we are entering doing the answer is good in our mind now how much is it how much is it how much is it how much is it so we scroll up and see it so just like 4 people enter it so we can see how much revenue is generated होगय आज हमारे ओफिस में तो स्क्रॉल करकर देखते हैं और या 9188 वा भी कितना होगा मतलब स्क्राओल करकर देखने के क्या जूरत है डाटा यहां दिखेगा आपको लाइव दीखेगा चलो बताते हैं आपको मुझे यहीं देखना ना मुझे के बाद आप में कि वार्ष विंडव और अड्रेंस लें डॉक्ट करों पर 127 अध्युम्र वाली रहार्थवल का मुझे जी कर देखिये ऐढूंडD एक एड किया, और रहा है रिफ्लेक्षिन नहीं हो रहा हो तो बता हो, आप इसको कितने स्क्रॉल कर लो इसको कोई फरक नहीं पड़ता है। तो आपको जो भी डाटा देखना चाहते हैं, एक नहीं काफी जारा देख सकते हैं, को डूसरा यहाँ पर है, उसको भी देखना चाहते हैं, अड़ कर दू, तो दूस्रा का data भी इसमें अड़ हो जाए, लाइक दिखता रहेगा आपको, तो इसका इस्तमाल हम यहाँ पे करते तो ये watch window हमें इसलिए दिया गया है, तो आप इसका इस्तमाल कर सकें I think my session has completed right now, so अभी देख लेते हैं हम कितना कबर कर चुके हैं तो 8 गंटे का session आदे मारा चला है, तो गरीब 6 गंटे का class ओर रहेगा तो 6 गंटे आप इसी तरीके से साथ रहेगेगा, आपको इस सब कुछ सिखा दिया जाएगा कुछ भी नहीं बचेगा, with doubt clarification, सब कुछ आप सीख जाएगे I think मैं आज का session बन कर सकता हूँ, is it okay to all of you, समझ आया है सब को चालो, ठीक है, next session में मिलते है, Sunday को, timing में आपको confirm कर दूँगा, और जो भी मैंने ये sample data लिया Excel की, या आप लोग को कुछ देर के बाद, आपके WhatsApp में भेज़ दूगा, आज के लिए बस इतना ही, take care, bye bye, मिलते है next, next time, bye bye, take care, welcome, welcome sir.